Hi beautiful angels, welcome to the divine family. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। मेरा नाम है रेनू और मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक नई Sand Reading. तो इस Sand Reading का टॉपिक जो होने वाला है वो है ये है कि एंसेस्टर्स कोई आपको अर्जेंट मैसेज देना चाहते हैं और साथ में क्या ज़रूरी है राइट now हम लोगों के लिए करना, जो कुछ कुछ ज़्यादा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कुछ कुछ आ, कुछ यहाँ पर स्पेसिफिक मैसेजेस हो सकते हैं किसी के लिए, तो ये मुझे गाइड किया जा रहा है। बट डेफिनेटली यहाँ पे एंसेस्टर्स भी बताएँगे हम लोगों को कि कौन से आ, कौन सी डायरेक्शन में जाना है, कौन सी दिशा को अपनानी है, क्या काम अभी राइट now कौन से एक्शन लेने ज़रूरी हैं, तो यहाँ पर उसके बारे में रीडिंग होने वाली है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं अर्जेंट मैसेजेस फ्रॉम एंसेस्टर्स और हम लोगों को अभी क्या करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है वो हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग को। फिर से मुझे मैसेज मिल रहा है कि आज की रीडिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो सकती है। ठीक है, कईयों के लिए ज़रूरी हो सकती है। फिर अगेन ये जनरल कलेक्टिव रीडिंग होती है तो हो सकता है कि आपके साथ सारे मैसेजेस रेजोनेट करें या कुछ मैसेजेस करें। जितने भी करते हैं उनको रख लीजिए, बाकी उनको छोड़ दीजिए। और साथ में पर्सनल Sand Reading के लिए आप मेरी टीम को कांटेक्ट कर सकते हैं, ये नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएँगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। पता नहीं यहाँ पे किसके लिए मैसेज है कि आपको किसी पर्सन से अपने आप को तुरंत दूर करने की ज़रूरत है। ठीक है, ये कोई टॉक्सिक हो सकता है, ये कोई किसी तरह की आपको हार्म कर सकता है, चोट पहुँचा सकता है। ज़रूरी नहीं है कि ये चोट जो है फिज़िकल हो, ये मेंटली इमोशनल हो सकती है। ठीक है, तो कुछ ऐसी सिचुएशन है यहाँ पर। कोई ऐसी सिचुएशन हो सकती है जहाँ पर आपको बड़े हम्बल वे में, बड़े आराम से, प्यार से आपको आ, काम लेने की ज़रूरत है। यहाँ पर बात करने की हो सकती है, एक्शन लेने की हो सकती है।
फाइनली यहाँ पर किसी को रियलाइज़ करने की ज़रूरत है कि आप बहुत प्यारी सोल हो और आप बहुत प्योर सोल हो और आप जैसे लोग जो हैं बहुत बहुत कम होते हैं। तो इस तरह से हर एक पे, हर एक पर ट्रस्ट मत कीजिए, हर एक में ट्रस्ट इन्वेस्ट मत कीजिए स्पेशली उन लोगों में जिनको आप पहले भी लाइफ में पास्ट में भी बहुत बार मौका दे चुके हो तो स्पेशली उन लोगों पर आपको ट्रस्ट करने से मना किया जा रहा है यहाँ पर। ये किसी के लिए अर्जेंट हो सकता है यहाँ पर मैसेज। हो सकता है कि आप फिर से किसी के रोने धोने में, किसी की इमोशनल उसमें इमोशनल फूल बनाने की कोशिश करें आपको और फिर आपको दया आ जाए और आप फिर से किसी के ऊपर भरोसा कर रहे हैं और फिर से वो रेडी हो जाए आपके भरोसे को तोड़ने के लिए, आपको हर्ट करने के लिए यहाँ पर। तो ये किसी के लिए डेफिनेटली मैसेज हो सकता है। और ये ज़रूरी नहीं है कि आपका पार्टनर हो, ये कोई फ्रेंड, कोई रिश्तेदार को, कोई भी हो सकता है यहाँ पर ये, जिसके बारे में भी बात हो रही है। इम्पाथ को ना हर्ट करने वाले बहुत लोग होते हैं <laughs> क्योंकि वो बेचारे हर एक पे ट्रस्ट कर लेते हैं, ठीक है, और हर एक को अपने जैसा समझते हैं, तो ये दिक्कत होती है यहाँ पर, ये मुश्किल आती है इम्पैथ को। और देख लेते हैं आपकी लाइफ का कोई फाइनली साइकिल ख़त्म होने के लिए रेडी है, चाहे ये रिलेशनशिप में हो, चाहे ये आपके करियर प्लेस पे, आपकी कोई भी चीज़ को लेकर किसी तरह का टफ साइकिल यहाँ पे ख़त्म हो रहा है और आपको let go करना है, आपको रेजिस्टेंस क्रिएट नहीं करनी है, आपको बहुत ज़्यादा इस बारे में सोचना नहीं है। आपके पास ऑलरेडी ये कोई नई चीज़ नहीं है आपके लिए, ये ऑलरेडी आपको पता है कि ये आ, आपको अपनी ग्रोथ के लिए, अपनी स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए आगे बढ़ना और इन सब चीज़ों को पीछे छोड़ना जो एंड हो चुकी हैं, ठीक है, एनर्जीज जो साइकिल्स, जो पैटर्न, जो रिश्ते, कुछ उनको आपको छोड़ना ही है यहाँ पर, ठीक है। प्लीज़ अगेन जो रेजोनेट होता है वो ही आपको रखना है, ठीक है। ज़बरदस्ती आपको नहीं करनी है इन मैसेजेस के साथ, आपको अपने आप को पुश नहीं करना, धकेलना नहीं है इन मैसेजेस के साथ। और देख लेते हैं यहाँ पर क्या है मैसेज। कोई यहाँ पर आ, कुछ चाहता है, कुछ मैनिफेस्ट करना चाहता है, तो आपके पास आ, अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है कि आपके पास वाणी सिद्धि का वरदान है और आप कुछ एक बात को बोलकर, जैसे आप कि मैं अबंडेंट हूँ, अगर आप मनी आपके फाइनेंसेस को इम्प्रूव करना चाहते हैं, मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, ठीक है, तो आप मैं अबंडेंट हूँ, ठीक है, मैं मनी मैग्नेट हूँ, मेरे पास धन आसानी से आता है, ठीक है। तो कुछ इस तरह की अफर्मेशन आप मन ही मन बोल भी सकते हो, लिख भी सकते हो, कुछ यहाँ पर मैनिफेस्ट करना चाहता है अपने लिए या फिर अपनों के लिए, ठीक है। और आप अपने आप को एक तो टेंशन फ्री कीजिए, ज़्यादा लैक वाली सिचुएशन को सोचने की बजाय अफर्मेशन ज़्यादा बोलिए और विश्वास के साथ बोलिए, कॉन्फिडेंस के साथ बोलिए, क्योंकि वो बड़ी जल्दी मैनिफेस्ट हो जाएगी, बोलने से भी, लिखने से भी। वाह, यहाँ पर कोई किसी को बहुत बुरी तरह फंसाना चाहता है। I don't know ये किस तरह का, किसी तरह की कोई साजिश बुन रहा है, रच रहा है, आ, कुछ भी ले हो सकती है, ये आपके पैसे को लेकर, मनी को लेकर हो सकती है, या फिर आ, कुछ भी किसी तरह की रिजेंटमेंट हो सकती है आपके खिलाफ, आ, कोई आपको आ, पसंद नहीं करता, किसी तरह का बदला लेना चाहता है, कुछ हुआ है इस पर आप दोनों के बीच में। तो यहाँ पर आपको थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है, ठीक है। अगर आपको पता है कि ये कौन पर्सन है, शायद इसी वजह से बिगिनिंग में ही ये मैसेज मिला कि दूर करने की आपको ज़रूरत है अपने आप को इस पर्सन से। आपको कुछ लोगों से उलझना पड़ सकता है इस समय में। ये नहीं है कि आप उलझ रहे हो या आप उलझना चाहते हो किसी के साथ या लड़ाई करना चाहते हो। ये कुछ ऐसे है कि लोग जो हैं आपस में लड़ रहे हैं, एक दूसरे के साथ ब्लेम कर रहे हैं और आपको शायद बीच में आना पड़े ऐसे कॉन्फ्लिक्ट को रोकने के लिए, या ये आपके बारे में भी हो सकता है कि आपके खिलाफ बोला जा रहा है, कुछ ऐसी सिचुएशन है यहाँ पर। पर अगर अपनी पूरी पावर के साथ और एंजल्स के साथ, एंजल्स को पुकार कर अगर आप आ, किसी सिचुएशन में इंटरवीन करते हो तो कहीं ना कहीं आप कंट्रोल कर पाओगे ऐसी सिचुएशन को, ठीक है। भागना नहीं है आपको, भागना नहीं है ये सोच के कि पीस क्रिएट करनी है आपको। कई बार जो आपके बारे में कोई चीज़ हो तो आपको इंटरवीन करना पड़ सकता है, बीच में पड़ना पड़ सकता है। उस समय आप अपनी एंजल्स को पुकारिए ताकि वो भी आपकी उसमें हेल्प करें, आपको एम्पावर करें। आप जो करना चाहेंगे, पीस क्रिएट करना चाहते हैं, लोगों को समझाना चाहते हैं, आराम से उनको काम डाउन करना चाहते हैं, ऐसी सिचुएशन में आप ये कर सकें पूरी पावर के साथ। तो साथ में अपनी एंजल्स और आर्क एंजल्स को पुकारिए।
आपके एंसेस्टर्स इसमें आपके हेल्प करेंगे, उनको भी आप पुकार सकते हो। आपके एंसेस्टर्स किसी तरह के एक पैटर्न को ब्रेक करने में आपकी, किसी तरह की नेगेटिविटी को रिलीज़ करने में, किसी साइकिल को ब्रेक करने में आपकी हेल्प करेंगे वो। और ऑलरेडी हेल्प कर रहे हैं वो, ताकि आप ब्रेक फ्री हो सको यहाँ पर। तो अगर आप किसी सिचुएशन में स्टक हो किसी तरह की नेगेटिविटी की वजह से और किसी तरह के एंसेस्ट्रल पैटर्न की वजह से कि उन्होंने भी रिपीट किया, आप भी रिपीट कर रहे हो और कहीं ना कहीं वो आपको भी पता नहीं लग रहा कि किस तरह से उसमें से निकला, लेकिन अगर आप पूरी शिद्दत के साथ ये चाहोगे और मैनिफेस्ट करोगे और हेल्प के लिए पुकारोगे तो वो लोग आपको हेल्प करेंगे इस पैटर्न को ब्रेक करने में, इस साइकिल को ब्रेक करने में, जो भी ये है। अगेन यहाँ पे मैसेज आ रहा है, आपको डरना नहीं है यहाँ पर, कुछ है यहाँ पर डरना नहीं है। वो भी तभी आपकी हेल्प कर पाएँगे, ठीक है, अगर आप पूरी तरह से अपनी पावर को पावर को यूज़ करोगे और डरोगे नहीं, ठीक है, तो वो भी आपकी डेफिनेटली आपको एम्पावर करेंगे और ज़्यादा हेल्प करेंगे, आपके साथ में होंगे। किसी की दादी माँ, किसी की नानी माँ है यहाँ पर, ठीक है, वो कनेक्ट करना चाहती हैं आपसे। स्ट्रॉन्ग डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी है ये। और और स्पेशली फेमिनाइंस के लिए यहाँ पे मैसेज है कि आपको अगर किसी मेल ने हर्ट किया है या कोई मस्कुलन आपको कंट्रोल करना चाह रहा है, आपको किसी रिश्ते में स्टक रखना चाह रहा है, तो आपको ब्रेक फ्री होना है, उस पैटर्न को तोड़ना है। तो कहीं ना कहीं वो आपको साथ देंगी इस पैटर्न को ब्रेक करने में। कोई अब्यूसिव, कोई टॉक्सिक रिलेशनशिप हो सकता है यहाँ पर, और, और ये भी हो सकता है कि उन्होंने, उन्होंने भी रिपीट किया, उन्होंने भी कोशिश करने से वो नहीं निकल पाए, तो अब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको दी गई है कि किसी तरह के जनरेशनल पैटर्न को, साइकिल को आपको हील करना है, ब्रेक करना है, ठीक है। तो यहाँ पर किसी तरह की जनरेशनल कोई आ, कोई पैटर्न चलता आ रहा है, आ, वो कोई हेल्थ इशू से रिलेटेड भी हो सकता है, वो कोई आ, एडिक्शन हो सकती है, ये कुछ ऐसा हो सकता है जो आपको पता होगा, ठीक है, और आपको चूज़ किया गया है इसको हील करने के लिए, ठीक है, अपने डीएनए हीलिंग के लिए, एंसेस्ट्रल पैटर्न्स की हीलिंग के लिए। और साथ में आपको यहाँ पे जनरेशनल वेल्थ भी मुझे सुन रहा था, तो जनरेशनल वेल्थ भी किसी के लिए यहाँ पर है, क्योंकि कहीं ना कहीं इस ये जो पैटर्न है, ये टॉक्सिक पैटर्न जो है, ये कहीं ना कहीं आपकी वेल्थ को भी ब्लॉक कर रहे हैं यहाँ पर, तो वो ब्लॉकेज भी हटेंगे अगर आप कामयाब होते हो इस तरह के किसी पैटर्न को ब्रेक करने में और अपनी एंसेस्टर्स की हीलिंग हीलिंग प्रोवाइड करते हो आप, ठीक है। तो ये बहुत स्पेसिफिक मैसेज है। यहाँ पर पहले बहुत प्यारी सी आँख नज़र आ रही थी, तो आई नज़र आ रही थी, थर्ड आई ओपन हो रही है किसी की यहाँ पर, ठीक है। तो थर्ड आई में आपको, अगर आप इन मैसेजेस को ध्यान से सोचोगे तो आपको अपने आप क्लैरिटी मिल जाएगी, आप अपने आप पकड़ पाओगे कि, कि वो कौन सा ऐसा पैटर्न है जिसको आपको हील करने की ज़रूरत है, कौन सी ऐसी एडिक्शन है आप देख सकते हो अपनी फैमिली मेम्बर्स में, अपने अपने पेरेंट्स की उसमें, ठीक है, कौन सा ऐसा पैटर्न रिपीट हो रहा है। अगर आप सारे रिलेटिव्स वगैरह की लाइफ पर ध्यान दोगे, उनके कुछ भी जो जैसे आप वो करना चाहें इसको कंसिडर, इस मैसेज को, लेकिन यहाँ पर आप जान पाओगे, ठीक है ना। आप बहुत ज़्यादा इंट्यूटिव हो, बहुत ज़्यादा समझदार हो, बहुत ज़्यादा वाइज हो, तो आप डेफिनेटली यहाँ पर और प्योर सोल हो। अगर आप अपने गाइड्स को भी पूछोगे कि, कि वो क्या है, तो भी आपको कहीं ना कहीं से क्लैरिटी गाइड्स आपके भेज देंगे, आपके एंसेस्टर्स भी भेज देंगे आपको, अगर ढूँढने की कोशिश करोगे किसी तरह की क्लैरिटी अगर आपको चाहिए, आंसर्स चाहिए इस मैसेज से रिलेटेड, ठीक है। तो अगर आप सोचें कि अरे मुझे लगता है कि कुछ ऐसा है और फिर आप ढूंढना शुरू करते हैं लेकिन आपको समझ नहीं आता है, तो आप अपने एंसेस्टर्स को, एंजल्स को हेल्प के लिए बोल सकते हो कि वो आपको बताएँ कि कौन से ऐसे पैटर्न्स हैं जिनको आपको हील करने की, जिनको आपको ब्रेक करने की ज़रूरत है, ठीक है। और देख लेते हैं यहाँ पर, अगर आपकी किसी किसी से लड़ाई हुई हुई थी, ठीक है, ये कोई भी हो सकता है, तो वो वापस से आपकी लाइफ में आ सकता है या आ सकती है पर्सन, ठीक है, और वो आपकी सोल फैमिली का ही हिस्सा है। शायद आप इस समय में जब आप सेपरेशन में हैं, शायद इस समय में आप जान पाएँ कि वो आपकी सोल फैमिली ही है। आपको शायद समझ में आ गया हो, शायद दोनों को आ गया हो या दोनों में से एक को समझ में आ गया हो, तो डेफिनेटली यहाँ पर कोई सोलमेट है आपके लिए जो आपकी हेल्प करने, आपको सपोर्ट करेगा इस, इस तरह की हीलिंग में, इस हीलिंग प्रोसेस में, ठीक है।
आपके लिए और अर्जेंट मैसेज ये है कि आप ज़्यादा ओवर थिंकिंग में अभी भी पास्ट के थिंकिंग में जा रहे हो, ठीक है? और आपको, आपके पास जो भी जो भी पावर्स हैं उनको आप अच्छे से यूज़ नहीं कर रहे हो। जैसे मैंने पहले वाणी सिद्धि की बोली है, आपके पास पावर है, ठीक है? ये काफ़ी कुछ दिनों पहले निकली भी थी मेरी एक वीडियो में, पर्सनल रीडिंग में। तो यहाँ पर जो भी पावर आपके पास है उस पावर को आप अच्छे से इस्तेमाल कीजिए, अच्छे से इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। वो पावर किसी रीज़न से आपको दी गई है ताकि आप अपनी अपनी इच्छाओं को, अपनी विशेष को पूरी कर सको। इवन दूसरों की हीलिंग में भी इस पावर को आप यूज़ कर सको, चाहे वो आपके फैमिली मेम्बर्स हैं, चाहे आप हीलिंग का वर्क करते हो उनके लिए, जिसके लिए भी आप अफर्मेशन बोलोगे, ब्लेसिंग्स भेजोगे, फुल पूरी प्योर इंटेंशंस के साथ आप किसी को हील करना चाहोगे या किसी की तरफ पॉजिटिविटी या ब्लेसिंग्स भेजोगे, वो डेफिनेटली वर्क करेंगी। लेकिन अगर आप पास्ट की और पेनफुल मेमोरीज में अगर स्टक रहोगे तो वो और ज़्यादा आपको दर्द ही देगी, पेन ही देगी, वो हीलिंग में आपके ऑब्स्टेकल बनेगी। हील नहीं, हीलिंग उसमें रेजिस्टेंस क्रिएट करती है वो, क्योंकि आप वापस से उस एनर्जी से जुड़ जाते हो और वापस से अपने आप को ड्रेन करते हो। कुछ यहाँ पे रिलीज़ करने में अगर मुश्किल हो रही है तो यहाँ पे आप लोगों के लिए मैसेज है कि पेपर पर लिख के उसको बर्न कर दीजिए, ठीक है, जलाकर, और उसको जो भी राख बच जाए उसको आप बाहर हवा में फेंक दीजिए। तो ये रिलीज़ करने का बहुत अच्छा तरीका है। कोई भी पेनफुल मेमोरी है, कोई भी चीज़ को, कोई एनर्जीज़ को, इवेंट्स को, सिचुएशंस को आप रिलीज़ करना चाहते हो, भूलना चाहते हो, अपनी लाइफ में से let go करना चाहते हो, तो आप पेपर पर लिख के उसको वो कर दीजिए। ये जो इन, आप रिलीज़ करोगे इस तरह से यूनिवर्स में, हवा में वो कर दोगे, रिलीज़ कर दोगे जलाकर पेपर के पे, पेपर के ऊपर लिखा हुआ उसको जला दोगे तो आपको बेटर फील होगा। हैवीनेस जो आपको फील हो रही है ना, उससे आप रिलीज़ करोगे, कहीं ना कहीं आपकी कोड कट हो जाएगी उससे। जिस बात को भी आप बार बार सोच रहे हो या जिस पर्सन के बारे में आप ज़्यादा बार बार सोच रहे हो, तो इस एनर्जी को आपको रिलीज़ करने में हेल्पफुल होगा।
जो कोई भी आपके साथ बात करने के लिए आ रहा है, कनेक्ट होने के लिए आ रहा है, ये वही पर्सन हो सकता है जो सेपरेशन में है। तो आपको बड़े हम्बल से, बड़े हम्बलनेस से, बड़े प्यार से आपको कनेक्ट करना है। ये पर्सन जो भी कोई डिस्टेंस पे है शायद, ठीक है, चाहे वो आपको मैसेजिंग कॉल के थ्रू कांटेक्ट कर रहा है या कर रही है, या फिर आपके पास आ रहे हैं बात करने के लिए, दोनों ही किसी भी केस में आपको बड़े हम्बल वे से, बड़े प्यार से उनकी बात को सुनना है, समझना है, ठीक है, अप्रोच करना है, इंटरेक्ट करना है बड़े आराम से। आप देखोगे कि आप लोगों को लग रहा था कि कुछ लोग आपको सपोर्ट नहीं करेंगे, कोई इस तरह के डिसीज़न आप अगर आप लेना चाह रहे थे, कोई भी डिसीज़न हो सकता है ये, तो अब आप देखोगे कि आपने जो इनर वर्क किया है उससे आप देखोगे कि लोग भी उस उस आपकी प्योरिटी को देख पा रहे हैं, आपकी दिव्यता को देख पा रहे हैं वो, और वो आपको एग्री कर रहे हैं, जो भी आपके फैसले में, आपके डिसीज़न में आपका साथ दे रहे हैं, आपके साथ खड़े हैं। तो शायद किसी को यहाँ पे ये सुनने की ज़रूरत है। अगर आप ये समझते हो कि आ, मुझे सपोर्ट करने वाला कोई नहीं है, बट एक बार जब आप डिसीज़न ले लोगे, ठीक है, तो लोग आपकी सपोर्ट करने आ जाएंगे। तो ये भी आपके एंसेस्टर्स और एंजल्स इस चीज़ में आपकी हेल्प कर देंगे, ठीक है। आपको भूलना ही नहीं है कि आप कौन हो, ठीक है, आप हीलर हो, ये आपको भूलना नहीं है, ठीक है। तो कोई भी आपको कुछ भी कहना चाहे, आपको कंट्रोल करना चाहे या आपको बताना चाहे कि आपको लाइफ में क्या करने की ज़रूरत है, आपको सुन लेना है, बट आपको ज़्यादा इस आ, में ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। आप वही कीजिए जो आपको सही लगता है। जिस किसी ने आपके लिए कोई जाल बुना है, ठीक है, या पास्ट में बुना है या अभी बुना है, वो अपने जाल में फंसने वाला है या फंसने वाली है, ठीक है। तो कुछ इस तरह की सिचुएशन है आपकी, तो यहाँ पर आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। जो मैंने आपको पहले मैसेज दिया ना, शायद ये उससे रिलेटेड मैसेज है कि कोई आपसे साजिश रच रहा है, अगर तो आपको समझ में आ जाए ताकि आप अपने आप को दूर कर सको, उसके उसमें ना आ सको, जाल में ना फंस सको। अगर आपको समझ में आ जाए तो ठीक है, अदरवाइज़ आप क्या कर सकते हो, कि ये मैसेज मैसेज आपके उसके लिए है कि आप क्लैरिटी के लिए अपनी एंजल्स अपने एंसेस्टर्स को बोल सकते हो और वो कोई ना कोई वैसे भी आपको हेल्प प्रोवाइड कर रहे हैं क्योंकि वो ऑलरेडी ही बिहाइंड द सीन आपको सपोर्ट कर रहे हैं और आप, आपके सामने आ जाएगी कि वो अपने जाल में खुद ही फंस जाएँगे। ठीक है, ये बात आपके सामने भी आ जाएगी। I don't know ये <laughs> मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि मोस्टली जो है एंसेस्टर्स के मैसेजेस डिफरेंट वो आते हैं बट यहाँ पर शायद एंसेस्टर्स आपको कोई टिपिकल कोई एक एक सिचुएशन में से बचाने की सपोर्ट करने की और आपको उन पैटर्न्स को रिपीट ना करने की यहाँ पर, इसके बारे में यहाँ पर शायद अर्जेंट मैसेज है। शायद आप बार बार किसी साइकिल में फंस रहे हो बार बार किसी पर्सन के साथ आप आ, वो आपको इमोशनल फूल बना ले बना देते हैं। आ, ये लोग हो सकते हैं ग्रुप हो सकता है ठीक है? तो कुछ इस तरह की चीज़ों में आप फिर से फंस जाते हो तो शायद ये उसके बारे में है यहाँ पर ताकि आप एंड कर सको इसको साइकिल को हमेशा के लिए रिलीज़ कर सको लेट को कर सको। और देख लेते हैं यहाँ पर। यहाँ पर अगर आपका कोई काम करने को मन नहीं कर रहा है, ठीक है, ये किसी तरह के साइकिक अटैक या किसी तरह की नेगेटिविटी हो सकती है आपकी तरफ़ भेजी गई हो। अगर आपका काम में दिल नहीं लग रहा, अगर आप फोकस नहीं कर पा रहे हो और अचानक से फिर से कन्फ्यूज़न बहुत ज़्यादा बढ़ गई है यहाँ पर तो ये रीज़न हो सकता है। तो यहाँ पर ये किसी के लिए मैसेज है। तो यहाँ पर किसी के लिए मैसेज है, ठीक है, कि अपने ऑरा को प्रोटेक्ट कीजिए, अपनी एनर्जी को प्रोटेक्ट कीजिए, सेजिंग कीजिए घर की खुद की यहाँ पर। बहुत स्पेसिफिक मैसेज आज मिल रहे हैं मुझे। आ, मैंने ऐसा सोचा नहीं था कि इस तरह के स्पेसिफिक मैसेज आएँगे बट डेफिनेटली ये किसी के लिए अर्जेंट हो सकते हैं। और किसी मंत्र का उच्चारण करके, किसी मंत्र का जप करके आपको इस एनर्जी से राहत मिल जाएगी, ठीक है। और हो सके तो आँखें बंद करके आप किसी बहुत बड़ी कैंची को फील कर सकते हो कि आप कट कर रहे हो इस एनर्जी को जो आपकी तरफ आई है अगर, ठीक है, तो अपने ऑरा में से आप कट कर रहे हो, बहुत बड़ी कैंची को आप इमेजिन कर सकते हो यहाँ पर, ठीक है। और आर्कएंजल माइकल के साथ ज़रूर वो कीजिए, यहाँ पर ब्लू कलर है, आर्कएंजल माइकल ज़रूर आपको प्रोटेक्ट करेंगे। और उनको बोलिए भी, उनको रिक्वेस्ट भी कीजिए कि आपको इस एनर्जी से आ, वो कट करें, कोड्स को कट करें, ठीक है, ताकि उसका असर जो है ख़त्म हो जाए। और देख लेते हैं, और आपको प्रोटेक्ट भी करें।
यहाँ पर किसी को बहुत सारी पास्ट मेमोरीज याद आ सकती है, ठीक है, पास्ट में क्या क्या हुआ, क्या क्या किया करते थे, ठीक है, तो इस तरह की कुछ मेमोरीज किसी आप डिस्कस कर रहे हो, किसी को याद कर रहे हो, यहाँ पर किसी से बात कर रहे हो, किसी का किसी चीज़ का ट्रुथ भी है यहाँ पर, सच भी है, कोई रियलिटी भी यहाँ पर आपके सामने आ सकती है। किसी के लिए यहाँ पर नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है। तो ये अभी मैसेज मिला, अदरवाइज़ मेरी इंटेंशन नहीं थी नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स के लिए। जब भी आप इन मैसेजेस को सुनोगे, अर्जेंट मैसेजेस हैं, आपके साथ रेजोनेट करेंगे, बट डेफिनेटली यहाँ पर आ, किसी के लिए है इंपॉर्टेंट यहाँ पर नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स, ठीक है। यहाँ पर कोई इमेंस लव को, बहुत सारे प्यार को मैनिफेस्ट कर पा रहा है, ठीक है। तो ये इमेंस लव आपको अपने फ्रेंड्स, अपनी फैमिली मेम्बर्स, बच्चों, कहीं से भी आपके लिए बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट हो रहा है, ठीक है। तो आप अगर अकेला अकेला अपने आप को समझ रहे थे या फिर आपको लग रहा था कि प्यार की कमी है आपकी लाइफ में, तो ये कमी कहीं ना कहीं पूरी होती मुझे लग रही है। और ये ज़रूरी नहीं होता कि रोमांटिक लव ही हो जो आपकी इस प्यार वाले कप को भरे, ठीक है। ये कहीं से भी आपके डिवाइन लव भी हो सकता है, आपके लिए बच्चों का प्यार हो सकता है, किसी भी फ्रेंड का, फैमिली मेम्बर, रिलेटिव, पेरेंट्स, कोई भी हो सकता है जिस वजह से आप थोड़ा फुलफिल्ड, नॉट थोड़ा, फुलफिल्ड फील करोगे आप, तो कहीं ना कहीं आपके ऊपर प्यार की बरसात होने वाली है, बौछार होने वाली है आपके ऊपर। कुछ लोग डेफिनेटली यहाँ पे आपकी लाइफ को छोड़ने के लिए यहाँ पे रेडी हैं, ये कि आप ही उनको रिलीज़ करने के लिए रेडी हो। न्यू जर्नी आप यहाँ पे तय कर सकते हो, न्यू जर्नी, कुछ न्यू बिगनिंग यहाँ पर आपके लिए मैनिफेस्ट हो रही है। ये आपके मूव करना, ठीक है, या मेंटली इमोशनली किसी सिचुएशन में से मूव कर जाना, ठीक है, दूसरे शहर में मूव कर जाना, और कोई नया स्टेप लेना, नया डिसीज़न लेना, और डेफिनेटली यहाँ पर है ये एनर्जीज। किसी की यहाँ पर थ्री सिक्सटी डिग्री पर आ, वो हो सकती है, थ्री सिक्सटी डिग्री पर किसी की यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन अवेलेबल है यहाँ पर हर तरीके से, हर लेवल पर।
Finally end of the tunnel आप लाइट देख पाओगे, ठीक है ना? तो अगर आपको लगा कि सालों से आपकी लाइफ में अंधेरा है, आपके लाइफ के हर एक हिस्से में अंधेरा है, तो यहाँ पर फाइनली आपको रोशनी नज़र आने वाली है। उस टनल के आप एंड पे पहुँच गए हो, उस लास्ट स्टेज पे जहाँ पर आपके लिए रोशनी ही रोशनी है, नया सवेरा है यहाँ पर, नया सूरज उगता हुआ आपको नज़र आएगा यहाँ पर। तो ये किसी के लिए मैसेज है यहाँ पर। तो इस, इस, इस अबंडेंस को, इस रोशनी को अपनाइए, इसके लिए ग्रेटिट्यूड पे कीजिए और जो पीछे रह गया है, जो अंधेरा जो था आपकी लाइफ का, वो दूर हो रहा है। उस अंधेरे को पीछे ही छोड़ देना आपने पास्ट में। उसको अंधेरे को उठा के वापस से अपनी रोशनी को मत ख़राब कीजिए, ठीक है। तो रोशनी में रहिए, एक्साइटेड रहिए, पॉजिटिव रहिए, सब कुछ अच्छा होगा। और साथ में फाइनली उसको रिलीज़ कर दीजिए अंधेरे को, ठीक है, उस चैप्टर को क्लोज़ कर दीजिए। यहाँ पे थर्ड आई चक्रा को भी आपको क्लेंस करने के लिए बोला जा रहा है। तो आप ओम बोल सकते हो अपने थर्ड आई में और साथ में ओम लिख सकते हो। फिंगर से आप फिंगर से आप ओम लिख सकते हो अपने थर्ड आई चक्रा पे, ठीक है ना। तो उससे भी क्लिनजिंग यहाँ पे करने के लिए बोला जा रहा है, ठीक है। तो ये उससे रिलेटेड हो सकता है कि कहीं ना कहीं किसी तरह की नेगेटिविटी अगर आपकी तरफ भेजी गई है और आप महसूस कर पा रहे हो तो डेफिनेटली ये काम करना ज़रूरी होगा आपके लिए कि एक तो ओम का उच्चारण कीजिए थर्ड आई चक्रा पे ध्यान करते हुए, ठीक है। इस वाइब्रेशन से, इस साउंड से वो क्लियर हो जाएगा आपका चक्रा। और साथ में आप ओम लिख सकते हो थर्ड आई चक्रा के ऊपर एक उंगली से, एक हाथ से आप, तो वो लिख दीजिए। किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में यहाँ पे आपकी जीत हो सकती है बहुत ज़्यादा, ठीक है, आपकी विजय है यहाँ पर, डेफिनेटली विक्ट्री है। और ये वो विक्ट्री है जहाँ पर आप बहुत ज़्यादा डर रहे थे किसी एक सिचुएशन को लेकर, ठीक है। ये कुछ भी हो सकता है, आपने कुछ नया स्टार्ट किया था, आप डर रहे थे, आपको आपकी विक्ट्री हो गई या नहीं, आप सफल होंगे या नहीं, कोई कोई ऐसी सिचुएशन थी जहाँ पर लोग इन्वॉल्व थे, आपको सच बोलना था, कम्युनिकेट करना था, क्लियरली बताना था अपना, आपको लग रहा था कि पता नहीं लोग आपकी सुनेंगे या नहीं, आप पर विश्वास करेंगे या नहीं, आपका साथ देंगे या नहीं देंगे। कुछ भी ऐसी सिचुएशन जहाँ पर आपकी विक्ट्री होती हुई मुझे नज़र आ रही है। और ये मुझे अगेन नेक्स्ट 72 आवर्स का मैसेज मिल रहा है। तो कुछ है यहाँ पर जहाँ पर आप देख पाओगे नेक्स्ट 72 आवर्स में कुछ इस तरह की विक्ट्री।
आप देख पाओगे कि लोग कितना आपको प्यार करते हैं, ठीक है। शायद वो एक्सप्रेस नहीं कर पाए हैं, ऐसा मौका नहीं आया, बट आप अब अब देख पाओगे इस तरह की सिचुएशन कि सच में वो आपको प्यार करते हैं। अगर आपको सिर्फ उनके वर्ड्स सुने और आपको लगा कि कोई प्रैक्टिकल रूप में वो नहीं ऐसा कुछ कर रहे हैं, सिर्फ वो बोल रहे हैं, लेकिन मैं सब लोगों के लिए नहीं कहूँगी कि सब लोग ही जो आपको बोल देते हैं I love you, लेकिन वो सिर्फ वर्ड्स होते हैं, लेकिन वो मीन नहीं करते हैं, ठीक है, यानी कि प्रैक्टिकल कोई उसमें नहीं दिखाते हैं। तो यहाँ पर कुछ ऐसे लोग भी आपको नज़र आएंगे जो एक्चुअल में ये मीन करते हैं, एक्चुअल में वो बहुत दिल से आपको प्यार करते हैं, आपकी केयर करते हैं। तो इस तरह आपको इसके एविडेंस आपको मिलेंगे, ये कंफर्मेशन आपको देखने को मिलेगी कि सच में, और इस वजह से आपकी आंखों में भी आंसू आ सकते हैं क्योंकि फाइनली आप एक ट्रू लव को फील कर पाओगे यहाँ पर। I don't know, ये डिवाइन की तरफ से भी हो सकता है कि डिवाइन के साथ आप इतना ज़्यादा डूब गए हो स्पिरिचुअलिटी में, किसी मेडिटेशन में, कि आप पहली पहली बार एहसास करो डिवाइन लव का कि एक्चुअल में डिवाइन लव होता क्या है, ठीक है, ईश्वर के साथ कनेक्शन क्या होता है। कईयों के लिए ये मैसेज हो सकता है और कईयों के लिए कोई पर्सन हो सकता है यहाँ पर फाइनली कोई एक्सप्रेस कर रहा है दिल से अपनी भावनाएं, और जिससे आप एक सोल टू सोल लेवल पर एक ट्रू लव की, एक जेन्युइन लव की यहाँ पर फील कर पा रहे हो आप, फीलिंग आ रही है आपको। यहाँ पर देखोगे कि आप जितने भी I don't know, मैं कभी यूज़ तो नहीं करती हूँ, बट यहाँ पर जो भी लोग नेगेटिव हैं या खुश नहीं थे आपकी ग्रोथ से, उनकी हार होते हुए नज़र नज़र आएगी आपको। और लोग भी उनकी रियलिटी को देख पाएंगे। अब अगर वो लोगों से छुपे रहे हैं उनके चेहरे, तो लोग देख पाएंगे क्योंकि उनका मास्क ऑफ होगा, यहाँ पर मास्क उतरेगा और शायद आप ही उतारने वाले हो, आप ही रियलिटी दिखाने वाले हो लोगों को कि देखो इनकी क्या रियलिटी है। कुछ इस तरह की एक्सपोज एक्सपोज होना, ठीक है, यहाँ पर कुछ सच का एक्सपोज होना, लोगों का एक्सपोज होना, सच रिवील होना, यहाँ पर कुछ ऐसा है यहाँ पर जिससे उनके आपके रियल चेहरे आपको लोगों के नज़र आएंगे। आपको शायद पता है लेकिन लोगों को नहीं पता आपके आसपास, और सबको नहीं पता है यहाँ पर, लेकिन अब वो उनको भी पता लगेगा क्योंकि ये रिवील होगा, एक्सपोज होगा ये सब।
यहाँ पर आप लोगों के लिए देख लेते हैं कि यहाँ पर जैसे ही ये सब होगा, ठीक है चाहे वो आप पैटर्न्स ब्रेक कर रहे हो, एक्सपोज हो रहा है, आपके सच रिवील हो रहे हैं, आप लोगों के सच को रिवील कर रहे हो, किसी साइकिल से बाहर निकल रहे हो, तो आपकी ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पर, ट्रांसफॉर्मेशन की लास्ट स्टेज आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। फाइनली आप किसी, जैसे मैंने बोला कि अंधेरे से निकलकर एक नए सूरज की तरफ आप बढ़ रहे हो, नया सवेरे की तरफ, वो नए सवेरे में आपको एक्चुअल में पता लगेगा कि ट्रांसफॉर्मेशन क्या होती है, क्योंकि आप फाइनल स्टेज पर हो यहाँ पर। डेफिनेटली कुछ लोग तो हैं ही हैं यहाँ पर फॉर श्योर, ठीक है। आप गाइडेंस देख लेते हैं आप लोगों के लिए। अवेकनिंग की लास्ट स्टेज भी मुझे यहाँ पर लग रही है, अवेकनिंग की लास्ट स्टेज। गाइडेंस देख लेते हैं। जो आप बोलते हो या सोच रहे हो या आप बोलोगे या जो आपने अपने आप को कमिट किया हुआ है ऑलरेडी, वो ही आपको एक्शन लेना है यहाँ पर, ठीक है। आपको बदल नहीं जाना, आपको चेंज नहीं हो जाना यहाँ पर। जो आपको एहसास है, जो आपको आपने कमिट कर लिया है अपनी लाइफ के लिए, अपने सपनों के लिए, अपनी हैप्पीनेस के लिए, और जो आपने सीख लिया है लेसन से, तो उससे आपको पीछे नहीं हटना है यहाँ पर। तो मेन मैसेज यहाँ पर है, पीछे नहीं हटना, ठीक है। तो जो बोल रहे हो या जो कमिट कर चुके हो या सोच चुके हो या डिसीज़न ले चुके हो, उसी पर आपको अडिग रहना है वहाँ पर। वो ही आपका फाइनल वो होना चाहिए। अगेन यहाँ पर जो करोगे वो ही पाओगे। अगर आप ऐसे डिसीज़न ले रहे हो, ठीक है, जो आपको पता है कि सही डिसीज़न है, तो उनका रिज़ल्ट भी आपको, आउटकम भी अच्छी ही मिलेगी यहाँ पर, ठीक है। अगर पॉजिटिविटी के साथ बीज बोओगे, सही वो करोगे, धर्म के साथ वो करोगे, जस्टिस के साथ खड़े रहोगे और साथ में सच के साथ, ठीक है, और रब के साथ, <laughs> ठीक है, तो वही आपको आउटकम भी देखने को मिलेगी यहाँ पर। तो ये जानना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि धर्म के साथ जब आप खड़े होंगे तो डेफिनेटली जीत आप ही की होगी। और एक फाइनल गाइडेंस देख लेते हैं यहाँ पर। सबसे ज़्यादा भरोसा अब आने वाले समय के लिए, हमेशा के लिए अपने ऊपर कीजिए। सबसे ज़्यादा भरोसा आपको अपने ऊपर होना चाहिए। ईश्वर आपके साथ अपने आप ही खड़े होंगे, ठीक है। तो ये दिखाना है आपको, अपने ऊपर भरोसा कीजिए, ठीक है ना। हम लोग बार बार क्या करते हैं, अपने आप को छोड़कर दूसरों पे ज़्यादा भरोसा करने लग जाते हैं। तो यही लेसन भी शायद किसी ने सीखा है यहाँ पर या आपने सीख लिया है, ठीक है, या इसको अप्लाई भी आपने करना है। यहाँ पर कुछ और मैसेजेस निकाल लेते हैं।
यहाँ पर हम लोग निकालेंगे कुछ और वाइट डेक से ही मैसेजेस, कुछ कंफर्मेशन <laughs> इन अर्जेंट मैसेजेस की जो होती है। और मुझे एक एंसेस्टर डेक है जो गार्डियन एंजल्स और एंसेस्टर, वो डेक से भी मैं कार्ड निकालने वाली हूँ, तो देख लेते हैं। वाओ, अगेन ये बार बार आ रहा है और मैंने शायद मैसेज भी दिया है आपको कि अफर्मेशन लिख सकते हो, और मैंने आपको बताया भी है कि किस तरह से आप लिख सकते हो या बोल सकते हो बार बार, जो भी आप अपनी विश जो भी आपकी पूरी करना चाहते हो, जो भी इच्छा है आपकी। ये पिछले दो तीन बार निकल चुका है ये मैसेज, रिपीट हो चुका है ये अकेला मैसेज। ये देखो कितने सारे कार्ड्स हैं, लेकिन मनी आ रही है डेफिनेटली। मैंने आपको ये भी बोला है जनरेशनल वेल्थ भी आपकी कहीं ना कहीं रुकी हुई है किसी भी रीज़न से, कोई पैटर्न है आपको, कोई कुछ है यहाँ पर जिसको चेंज करने की ज़रूरत है, जो आपके ब्लॉकेजेस को भी रिमूव करेगी। और इसीलिए यहाँ पर ये एंसेस्टर्स के मैसेजेस भी हैं। ये भी मैंने आपको बोला कि पर्सन कोई आ रहा है आपकी तरफ <laughs> ठीक है, तो यहाँ पर कोई फॉरगिवनेस के लिए आ सकता है आपके लिए। विक्टोरिया, वाह, देखो मैंने आपको बोला कि यहाँ पे कंफर्मेशन के लिए निकालते हैं और वो कंफर्मेशन ही हो रही है यहाँ पर बहुत अच्छे तरह से। आपको बोला कि किसी सिचुएशन में, पर यहाँ पे ऑल सिचुएशंस लिखी हुई हैं कि आप विक्टोरियस रहोगे, ठीक है, विक्ट्री है डेफिनेटली। जिस चीज़ से आप डर रहे थे, जिन फैसलों से, डिसीजन से, या आगे कदम बढ़ाने से, अपने लिए एक स्टैंड लेने से, या धर्म के साथ, सत्य के साथ खड़े होने में, जिस चीज़ के लिए भी आप डर रहे थे, वहाँ पे आप विक्ट्री हासिल करने वाले हो। धर्म के साथ करने वालों की हमेशा जीत होती है। अपनी इंट्यूशन को सुनने की ज़रूरत है डेफिनेटली, ठीक है। अपने दिमाग को ज़्यादा बिजी मत रखिए। जब आप बहुत ज़्यादा मीडिया पे या बहुत कुछ सुन रहे हो या बातें कर रहे हो, तो कॉन्टीन्यूसली जो है माइंड जो है उस स्टेट में नहीं होता कि इंट्यूशन को रिसीव कर पाए, इंट्यूटिव मैसेजेस को रिसीव कर पाए। तो कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा पीस में जाने की ज़रूरत है, तब आप इन मैसेजेस को रिसीव भी कर पाओगे और इन इनकी डेप्थ को भी समझ पाओगे। डेफिनेटली किसी तरह के एक्शन की आपकी वेट हो रही है, इंतज़ार, ये भी रिपीट हुआ है message. Thank you so much, आप लोग बहुत लाइक करते हो इन वीडियोस को, I am so grateful. आप और कमेंट सेक्शन भी भर देते हो बताने के लिए मुझे, ठीक है ना। बहुत सारे मैसेजेस जो गिर गए हैं वो नहीं मैं लूँगी, तो ये थोड़े से मैसेजेस आ गए हैं ऑलरेडी मेरे पास। मैंने आपको बोला था मूविंग है किसी की, ठीक है, नए घर की, नए प्लेस, नए एटीट्यूड की, जिस ट्रांसफॉर्मेशन का हिस्सा है ये आपकी, ठीक है ना। जिस भी तरह की मूवमेंट कर रहे हो, चाहे मेंटली इमोशनली मूव कर रहे हो सिचुएशन से, लोगों से, या फिर आप फिजिकल रूप में मूव कर रहे हो, रिलीज कर रहे हो। Mystery is solve, divine help is coming, ठीक है। किसी तरह की मिस्ट्री भी सॉल्व हो रही है आपके लिए।
पीपल प्लेजर नहीं बनना, नो बोलना, ये भी मैंने आपको बोला कि लोग आपको फंसाने की कोशिश करेंगे अपने इमोशनल ड्रामा में, ठीक है, आपको फिर से इमोशनल फूल बनाने की कोशिश करेंगे, पर इस बात का आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो आपको ध्यान देने की ज़रूरत है आपको, क्योंकि शायद पहले भी आप उनकी बातों में आ गए हो, आ चुके हो, तो रिपीट नहीं करना है आपको। ट्रुथ <laughs> ट्रुथ रिवील होगा, ये भी मैंने आपको बोला, मिस्ट्री ट्रुथ डेफिनेटली। अपने आप को अकेला कीजिए और किस कुछ ना कुछ आप लर्निंग कर रहे हो, उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हो, वहाँ पे टाइम स्पेंड कर सकते हो, आप कुछ नया सीखने की सोच सकते हो, सोच रहे हो, कर रहे हो। Toxic people are leaving your life, ये मैसेज भी मैंने आपको दिया है, ठीक है, कि ऐसा कुछ हो रहा है। लास्ट के मैसेजेस देख लेते हैं। Connect with divine light, you will have clarity soon. तो डेफिनेटली क्लैरिटी आपको आने वाली है और आपको डिवाइन लाइट से कनेक्ट कर कीजिए, ठीक है, डिवाइन लव से कनेक्ट कीजिए, मंत्रा का जप कीजिए, क्लैरिटी ज़रूर आ जाएगी। मैंने को मुझे ये मैसेज उससे कनेक्ट हो रहा है, मैंने आपको बोला कि आर्कएंजल माइकल के साथ और साथ में अपने थर्ड आई चक्र की क्लिनजिंग कीजिए यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर final, open your arms to receive love, immense love मैंने आपको बोला, प्यार आपकी तरफ आ रहा है और आपको ये एहसास होगा, ट्रू लव का एहसास होने वाला है यहाँ पर किसी को, लोग एक्सप्रेस करने वाले हैं, सच बताने वाले हैं, मिस्ट्री सॉल्व होने वाली है। अब हम लोग देख लेते हैं कुछ मैसेजेस एंसेस्टर्स कार्ड से देख लेते हैं इस डेक से, और मैं रिवर्स में रीड नहीं करती हूँ, अगर रिवर्स में निकलते हैं कार्ड तो यहाँ पर दो तीन कार्ड ही लेंगे हम लोग, ज़्यादा नहीं लेंगे। तो दो कार्ड मेरे पास आ गए हैं यहाँ पर, स्नेक, ग्रेट टीचर, ट्रांसफॉर्मेशन है, शेडिंग ओल्ड स्किन, तो डेफिनेटली ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है जिसमें आपको एक्टिवली पार्टिसिपेट करना है। यही एंसेस्टर्स के मैसेज भी थे जो हम लोगों ने रिसीव किए हैं। यहाँ पर ग्रेट टीचर भी है, तो आप लोगों में से कोई ग्रेट टीचर हो सकते हैं, ठीक है, या बनने जा रहे हो, बट आपको यहाँ पे अपनी स्पिरिट के साथ जुड़ने की ज़रूरत है, अपने आप को फ्रीडम देने की ज़रूरत है, पहले अपने आप की स्पिरिट को फ्री करने की ज़रूरत है, अपनी सोल को फ्री करने की ज़रूरत है, तभी आप आ, अपनी वाइब्रेशन को हाई कर पाएंगे, राइट, अपनी अलाइनमेंट में आ पाएंगे, ग्रो कर पाएंगे स्पिरिचुअली। यहाँ पर है mirror guardian, take time to reflect, high priest, intend and create. तो देख लेते हैं इन मैसेजेस से।
तो आप देख सकते हो यहाँ पर डेफिनेटली uh, कुछ ओल्ड जो है उसको रिलीज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि आप जो है नए को अपना सकें, जगह बना सकें। तो ट्रांसफॉर्मेशन है यहाँ पर। कुछ जो भी स्नेकी एनर्जीज भी हैं आपके अराउंड लोगों की, वो भी आपको नज़र आएँगी, जैसे मैंने रीडिंग के दौरान भी बोला है। तो कुछ ऐसी एनर्जी से भी आपको अपने आप को रिलीज़ करना है, ठीक है, ऐसी सिचुएशन से रिलीज़ करना है अपने आप को, अपने आप को लेट करना है इस ट्रांसफॉर्मेशन में एक्टिवली पार्टिसिपेट करने के लिए। किसी भी तरह की रेजिस्टेंस से आपको बाहर निकलना है। एंसेस्टर्स आपको बहुत अच्छे से इसमें हेल्प कर रहे हैं, ठीक है। समय समय पर जैसे स्नेक को अपनी स्किन को शेड करना पड़ता है, तो उसी तरह से हम लोगों को भी समय समय पर अपनी पुरानी ओल्ड सिचुएशंस को, ओल्ड लाइफ को, ओल्ड जो सर्व नहीं कर रहे हैं और हमारी ग्रोथ में हेल्पफुल नहीं है, उनको हम लोगों को रिलीज़ करना ही पड़ता है, ठीक है। यहाँ पर है ग्रेट टीचर। तो जैसे मैंने बोला कि आपको भूलना नहीं है कि आप कौन हो, तो आप एक टीचर की भूमिका निभा सकते हो आने वाले समय में, एक स्पिरिचुअल गुरु की। तो यहाँ पर इसलिए आपको अपनी स्पिरिट को फ्री करना है। यहाँ पर किसी भी बंधन में, किसी तरह की मटीरियलिस्टिक जो वो है या आ, जो आपको बांध के रखे आपकी स्पिरिट को, ठीक है, आपके माइंड को, आपकी सोल को, यहाँ पर लेट नहीं करना है आपको। फ्री कीजिए, पीस को चूज़ कीजिए, अपनी फ्रीडम को चूज़ कीजिए और अपनी लाइफ को प्रायोरिटी दीजिए। आप अपनी हैप्पीनेस, अपनी लाइफ की जो पावर है अपने हाथों में लेने का समय आ गया है यहाँ पर। तो जो भी आपने अपने एक्सपीरियंसेस से लर्न किया है उसको अप्लाई करने का समय आ गया है, ताकि आप जो है दूसरों को भी सिखा सकें, दूसरों की जर्नी में हेल्प कर सकें, यहाँ पर दूसरों को स्पिरिचुअली ग्रो करने में हेल्प कर सकें, आगे बढ़ा सकें, गाइड कर सकें। तो आपको मैंने बोला भी था यहाँ पर जो स्ट्रॉन्ग डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी है यहाँ पर, तो आपके लंबे हेयर हो सकते हैं या आपकी दादी माँ, नानी माँ के थे लंबे हेयर, तो कुछ इस तरह की मुझे एनर्जी आ रही है। बट डेफिनेटली आप कुछ चीज़ों को सोच समझ के चेंजेस लाने वाले हो, रिफ्लेक्ट बैक करने वाले हो कि पास्ट में क्या हुआ, कैसे हुआ। आपको पास्ट की कुछ मेमोरीज में जाने की ज़रूरत है जहाँ से आप अगर कोई लेसन भूल गए हो तो वो लेसन को आप पिक कर सको, ताकि आप रिपीट ना करो ऐसे लेसन्स को अपनी लाइफ में। तो डेफिनेटली कुछ इस तरह की एनर्जी है। कुछ चीज़ों को आपको डिटेल में जाने की ज़रूरत है, सोचने समझने की ज़रूरत है, जो आपको डिसीज़न लेने में, आगे बढ़ने में आपकी हेल्प कर सकें।
अपनी ज़िंदगी में ज़रूरी चेंजेस लाने में हेल्प कर सके। तो यहाँ पर आपको उसके लिए अपने पास्ट की कुछ मिस्टेक्स भी हो सकती हैं, कुछ आ, ऐसी डिटेल्स भी हो सकती हैं अगर आपने या लेसन्स हो सकते हैं जो आपने मिस किए, अब आपको वापस जाके उसमें झांकने की ज़रूरत है ताकि आप उसको दोबारा मिस ना करें, दोबारा से रिपीट ना करें। फाइनल यहाँ पे देख लेते हैं एक last message, high priest. Definitely आप पास्ट लाइफ में यहाँ पे कोई हो सकता है कि वो बहुत ज़्यादा डिवाइन के साथ कनेक्टेड था, यहाँ पर वो वैसी मुझे फीलिंग आ रही है जो प्रीस्ट होते हैं, मंदिर में होते हैं, किसी भी रिलीजन जो किसी भी तरह के प्लेस में होते हैं या कोई भी जो पूजा स्थल होता है, टेंपल हो, चर्च हो, कहीं पर भी हो सकते हैं पास्ट लाइफ में। तो यहाँ पर आपको डिवाइन के साथ मिलकर जो फ्यूचर क्रिएट करना है आपको, ठीक है, कुछ ऐसी ऐसे आपके सोल पर्पस हो सकता है जो आप कुछ स्पेशल करने आए हो यहाँ पर, ठीक है, तो उसके ऊपर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, अपने उस सो, सोल पर्पस के साथ कनेक्ट होने की ज़रूरत है। वो तभी होगा जब आप अपनी स्पिरिट को फ्री रखेंगे और अपने लेसन्स को लर्न करके आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पर एक डिवाइन कनेक्शन में जाने की ज़रूरत है आपको और कनेक्शन को बढ़ाने की ज़रूरत है, ठीक है। तो यही बोला जा रहा है यहाँ पर, इंटेंड एंड क्रिएट। और ये मैनिफेस्टेशन से भी रिलेटेड लग रहा है, जैसे मैंने मैनिफेस्टेशन वाले आपको मैसेज दिए हैं कि आ, आप मैनिफेस्ट कर सकते हो, अफर्मेशंस लिख कर, अफर्मेशंस बोल कर आप डेफिनेटली अपनी लाइफ को चेंज कर सकते हो, डेफिनेटली उस लैक वाली एनर्जी से बाहर निकल सकते हो, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा पावरफुल, बहुत ज़्यादा प्योर और डिवाइन सोल हो, बहुत ज़्यादा डीप कनेक्शन है आपका। और ये पास्ट लाइफ से आपका कनेक्शन चल रहा है डिवाइन के साथ, क्योंकि शायद डिवाइन के बहुत क्लोजली आपने पास्ट में काम भी किया है पास्ट लाइफ्स में। तो ये थी आप लोगों के लिए reading. Thank you, thank you, thank you so much for watching. Please like कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे इस चैनल को और ऐसी अमेजिंग वीडियोस के लिए। Again thank you, thank you, thank you so much for watching and bye for now.